Hello friends, welcome to hemanshi's world.
तो फ्रेंड्स ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस और बिल्कुल नए स्टाइल में मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ Oreo cake की रेसिपी। फ्रेंड्स ये केक बनाना बहुत ही इजी है, इसमें हमने एग्स का इस्तेमाल नहीं किया है, अवन का इस्तेमाल नहीं किया है, कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल भी नहीं किया है, दही का इस्तेमाल भी नहीं किया है। बहुत ही इजी रेसिपी है, ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जिन लोगों को बेकिंग नहीं आती है वो भी बहुत ही आसानी से इस केक को बना के तैयार कर सकते हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही यमी केक है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी, लेट्स स्टार्ट इट. तो फ्रेंड्स ये Oreo cake बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो पैकेट के करीब Oreo बिस्किट लिया है और यहाँ पे जो मैं Oreo बिस्किट यूज़ कर रही हूँ ये चॉकलेट क्रीम वाला Oreo बिस्किट है। आप चाहो तो वनीला फ्लेवर वाले जो है Oreo बिस्किट भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने एक मिक्सी जार लिया है, इसके अंदर ये सारे के सारे जो बिस्किट हैं हम डाल देंगे। आज मैं जो है Oreo बिस्किट यूज़ कर रही हूँ, आप चाहो तो किसी और फ्लेवर के बिस्किट का भी यूज़ कर सकते हो। तो ये मिक्सी जार के अंदर मैंने सारे के सारे बिस्किट डाल दिए हैं ओरियो के और यहाँ पे देखिए मैंने जो क्रीम है ये भी इसके अंदर डाली है ओरियो की, ये सेपरेट नहीं की है क्योंकि इसी से जो है मिठास आने वाली है केक में। हम इसके अंदर शुगर का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। तो इसके अंदर मैं सिर्फ डाल दूँगी एक कप के करीब दूध और इस मिक्सी जार को अभी हम बंद कर देंगे और इसको हम पीस लेंगे। तो ये बहुत ही ईजी केक है, इसके अंदर हमने चीनी का भी इस्तेमाल नहीं किया है। ये देखिए ये मैंने मिक्स कर लिया है और ये देखिए कितना थिक और बिल्कुल डिलीशियस सा जो इसका केक मिक्स है तैयार हो गया है। बहुत ही डिलीशियस लग रहा है अभी से देखने में। तो इसके अंदर बस हमें एक चीज़ और मिक्स करनी है, इसके अंदर हमें डालना है इनो। तो यहाँ पे मैंने ब्लू वाला इनो का पैकेट लिया है और मैं इसके अंदर आधा पैकेट इनो डाल रही हूँ। तो ये देखिए मैंने डाल दिया है। तो अब इसको मैं चम्मच से ही बस मिक्स कर लूँगी, ज़्यादा हमको मिक्सी नहीं चलानी है इसके बाद। तो ये मिक्स हो गया है और देखिए इनो डालते ही फूलने सा लग गया है और बहुत ही स्पंजी केक बनेगा इससे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मैंने अलग तरीके का थोड़ा सा केक टिन लिया है। आज मैं इस तरीके का केक टिन यूज़ कर रही हूँ। तो इससे जो है शेप अलग आएगी थोड़ी सी केक की। आपके पास नॉर्मल केक टिन है तो आप उसमें भी बना सकते हो इसको। तो ये देखिए इसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल भी लगा दिया है। ऑयल को अच्छे से हम चारों तरफ ब्रश कर देंगे ताकि जो केक है हमारा अच्छे से निकल आए बाद में। इसके अंदर थोड़ा सा मैं मैदा भी छिड़क रही हूँ। मैदा छिड़कने से जो केक टिन है वो नॉन स्टिक हो जाता है और केक हमारा बिल्कुल भी उसमें चिपकता नहीं है। एक्स्ट्रा मैदे को हम झाड़ लेंगे और ये हमारा केक टिन है जो बिल्कुल अच्छे तरीके से तैयार हो गया है। अब इसके बाद इसके अंदर हम डाल देंगे हमारा ये ओरियो का मिक्सचर जो हमने बनाया है। बहुत ही डिलीशियस केक बनता है फ्रेंड्स और बहुत ही ईजी केक है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको। ये देखिए बहुत ही टेस्टी और चॉकलेटी केक है, आपको लगेगा ही नहीं इसको देख के कि आपने ये बिस्किट से बनाया है। ये देखिए इसको हम बिल्कुल आधा ही भरेंगे, तो ये आधे तक भर गया है और इसके बाद इसको हम टैप कर लेंगे अच्छे तरीके से और फ्लैट कर लेंगे।
तो ये बेक करने के लिए बिल्कुल अच्छे तरीके से तैयार हो गया है हमारा जो है केक टिन। चलिए बेक करने के लिए आज हम अवन का भी यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो आज मैं इस तरीके की मोटी कढ़ाई का इस्तेमाल कर रही हूँ। इस तरीके की मोटी कढ़ाई सबके घर में होती ही है। इसमें नमक मैंने डाल दिया है थोड़ा सा और इस तरीके से स्टैंड रख दिया है। इसके ऊपर हम प्लेट रखेंगे ताकि जो केक है बिल्कुल भी ना जले हमारा, और इसके ऊपर हम टिन रख देंगे केक का। अब इसको हम बेक करने के लिए रख देंगे कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए, या 25 मिनट भी लग सकते हैं कभी-कभी। मीडियम से लो फ्लेम पे आप इसको बेक कीजिएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये केक हमारा अच्छे से फूल गया है और बेक हो गया है। अभी हम इसको निकाल लेते हैं और जैसे ही केक टिन ठंडा होगा तो हम केक को उल्टा लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये केक मैंने निकाल लिया है टिन में से, बहुत ही आसानी से निकल के बाहर आ गया है। अब इसके बाद मैंने यहाँ पे ली है white chocolate. तो यहाँ पे थोड़ी सी white chocolate को मैंने मेल्ट कर लिया है और जस्ट इसके ऊपर मैं इस तरीके से पोर कर रही हूँ white chocolate को। आप डेकोरेशन अलग-अलग स्टाइल में कर सकते हो, मैं इस तरीके से थोड़ा सा अलग तरीके से कर रही हूँ इसको डेकोरेट। तो ये white chocolate मैंने इसके ऊपर डाल दी है मेल्ट करके और ये देखने में अभी से बहुत यमी लग रहा है। इसके बाद मैं इसके ऊपर थोड़ा सा चॉकलेट सिरप भी डाल रही हूँ जिससे कि कॉन्ट्रास्ट अच्छा आ जाए इसके ऊपर। तो ये देखिए इस तरीके से जिगजैग पैटर्न में हमको जो है, चॉकलेट सॉस को डालना है। तो ये देखिए लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा यमी। इसको आप गर्मा गर्म भी खा सकते हो, मतलब microwave में हल्का सा गर्म करके खाइए और बहुत ही टेस्टी लगता है, बिल्कुल चॉकलेट ब्राउनी जैसा इसका टेस्ट आता है। और चाहें तो फ्रिज में ठंडा करके भी खा सकते हैं, वैसे भी बहुत ही अच्छा लगेगा। मैंने इसको थोड़ा सा चेरीज़ लगा के डेकोरेट कर दिया है और ये बहुत ही ब्यूटीफुल केक है, ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I hope आपको इसकी इजी सी रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। चलिए इसको काट लेते हैं अभी। तो इसका एक मैं पीस काट के दिखाती हूँ आपको, ये बहुत ही टेस्टी है। आप वैसे इसको गर्मा गर्म जैसे चॉकलेट ब्राउनी खाते हैं वैसे खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो ये देखिए लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। I hope friends आपको ये इजी सी chocolate cake की रेसिपी बहुत पसंद आएगी और आप ज़रूर से ज़रूर बना के ट्राई करोगे। अगर आप ट्राई करें तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अपने फ्रेंड्स को ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिएगा। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इसके अलावा और भी टेस्टी डिलीशियस केक्स की, चॉकलेट्स की, स्नैक्स की रेसिपीज़ देखनी है तो मैंने बहुत सारी रेसिपीज़ बनाई हैं, प्लेलिस्ट भी बनाई है, प्लीज़ चेकआउट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
तो I hope friends आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक का बटन क्लिक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फिर मिलती हूँ ऐसे ही किसी बढ़िया वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।
और फ्रेंड्स ये कुछ दूसरे वीडियोज़ हैं हमारे चैनल के जो आप क्लिक करके देख सकते हैं। Thank you.